Delhi वालों को हर महीने बीस हजार लीटर पानी मुफ्त देने और बिजली के बिल आधे करने के बाद केजरीवाल सरकार ने एक और बड़ा ऐलान किया है। इस बार दिल्ली सरकार की चिंता और चिंतन के केंद्र में आधी आबादी है। केजरीवाल सरकार ने दिल्ली की महिलाओं को पब्लिक ट्रांसपोर्ट में निःशुल्क सफर का तोहफा देने का ऐलान किया है। महिलाओं को Delhi Metro, डी टी सी और क्लस्टर बसों में निःशुल्क यात्रा की सुविधा मिलेगी। इससे होने वाली नुकसान की भरपाई दिल्ली सरकार करेगी। अधिकारियों को इसके लिए प्रपोजल तैयार करने को कहा गया है। दिल्ली सरकार का दावा है कि प्रपोजल तैयार होते ही इसे दो से तीन महीने में लागू कर दिया जाएगा।
एक हफ्ते का टाइम दिया है, एक हफ्ते के अंदर वो डिटेल्ड प्रपोजल बना के लाएंगे, दोनों डी टी सी भी और मेट्रो भी। हम कोशिश करेंगे कि दो से तीन महीने के अंदर इसको लागू किया जा सके।
निःशुल्क यात्रा के साथ ही महिला सुरक्षा पर भी केजरीवाल सरकार ने बड़ा ऐलान किया है। महिलाओं की सुरक्षा के लिए डेढ़ लाख सी सी टी वी कैमरे लगाने का टेंडर दिया गया था। सत्तर हजार सी सी टी वी लगाने के लिए सर्वे हो चुका है। आठ जून से कैमरे लगाने का काम शुरू हो जाएगा। केजरीवाल सरकार एक लाख चालीस हजार और कैमरे लगाने का प्रपोजल भी इसी महीने लाएगी।
तो लगभग दो लाख अस्सी हजार टोटल कैमरे, सी सी टी वी कैमरे पूरी दिल्ली के अंदर लगाए जाएंगे, जिनके लगने का काम आठ जून से चालू हो जाएगा।
केजरीवाल सरकार के इस फैसले से दिल्ली की महिलाओं में खुशी की लहर है।
बहुत अच्छा किया अगर उन्होंने सेफ्टी सेफ्टी के लिए इतना अगर कुछ किया है, बट हाँ एक डिसएडवांटेज ये हो सकता है कि वहाँ पे नंबर ऑफ पैसेंजर्स ज़्यादा हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा भीड़ हो सकती है।
हमारे लिए तो फ़ायदा ही होगा जब केजरीवाल इतनी सुविधा हमें दे रहा है।
ये दो हज़ार बीस के लिए प्रिपरेशन किया उन्होंने, वो मास्टर स्ट्रोक है उनका और कुछ नहीं।
इसके लिए तो कुछ नहीं कह सकते, बट अगर उन्होंने कुछ कदम उठाया होगा तो सही होगा।
मुझे ऐसा लगता है कि इस चीज़ का मिसयूज़ ज़्यादा होगा, क्योंकि फिर तो कोई भी टिकट नहीं खरीदेगा, तो ऐसे तो फिर हमारी जो इकोनॉमी है उस पर इफेक्ट पड़ेगा ना गलत।
दिल्ली में बसों और मेट्रो में कुल यात्रियों में तैंतीस फीसदी महिलाएं होती हैं। इसके मुताबिक मेट्रो में महिलाओं की मुफ्त यात्रा पर करीब एक हज़ार करोड़ रुपए हर साल खर्च होंगे, जबकि करीब दो सौ करोड़ रुपए का खर्च बसों पर आएगा। यानी इस योजना को लागू करने के लिए दिल्ली सरकार को बारह सौ करोड़ रुपए खर्च करने होंगे। मोहम्मद इमरान, Swaraj Express, Delhi.